इसकी मूल समस्या यह नहीं है, कि ये उत्धेज्य द्रत्यादे हो जाता है, या बहक जाता है मूल बात ये है, कि ये खाली है, खाली होगातो प्तटा डाल से टूट गया, उसके बाद किधर को तो भबाय ले जाएगी न, उसको पूरभ नहीं तो पच्छिम को को कह ऊऊंगे बहगया पच्छिम को नहीं भए होते तो किसी और दिशा बार तम डाल से तूटे उसके बाद ये तो पक्का है कि किधर को तो बहको गेही किसी न किसी दिशा की गुलामी तो करनी पड़ेगी क्योंकि अब व्रक्ष से तूट गए मूल से वियुक्त हो गए अभी ये उम्रत तुमारी जवानों शरीर सक्री है तो कह देते हो कामोतेजना बहा ले जाती है थोड़ी बुढ़े हो जाओगे तो फिर कह दोगे पैसा बहा ले जाता है थोड़ी और उम्र बढ़ जाएगी तो कह दोगे चिंताएं उठा ले जाती है पूरब को भाओगे नहीं तो पच्छिम को भाओगे तक्षिन को भाओगे अनंत दिशाएं है किसी एक दिशा की शिकायत मत करो कि मैं वासना की दिशा क्यों बह जाता हूँ उस दिशा नहीं भाओगे तो किसी और दिशा भाओगे मूल समस्या क्या है खाली हो पत्ता पेड़ से टूटा हुआ है तुम यगीन समझे लो कि तुम्हें अगर बहकने के लिए उतेज़ित होने के लिए काम वासना नहीं मिली मान लो किसी रासायनी को पाए से तुमको नपूंसक कर दिया जाए कुछ दिनों के लिए दो चार इंजेक्शन मार दिये जाए कोई विधी लगा दी जाए तुम्हारे मस्तिश्क में कि तुम्हारा जो काम केंद्र है वो बिलकुल शिथिल पड़ जाए तो तुम्हें क्या ल मिठाई कि खुश्बू नाक में पड़ी नहीं बड़ी-बड़ी मिठाई है कि इस्तरियों का बड़ा शरीर देख करके मैं तुरन ततकाल बहकी जाता हूं वैसे कहो गया रहे क्या बड़ी-बड़ी गोल-गोल जलेबियां थी मैं तो बहकी गया और फिर तो जलेबियों का विचार चलता रहा और जैसी तुम यह काऊगे मैं तुरन परेष्टे क्या काऊंगा तुम इस तिली के पीछे भागो जलेबियों के पीछे भागो सवाल तो मेरा एक ही है क्या खाली क्यों बड़े हो समय कहां से मिला जलेबियों से अभी तुमारा मह भंकरा दिया कुछाल पाल चली गई अब तुम जलीवी के पीछे भी नहीं भागते तो तुम और गाडियां आकर शित कर लेगी काऊंगे क्या गोल-गोल चिकनी-चिकनी गाडिया है कि वासना को तो विश्य चाहिए होसकता है गोल-गोल चिकना चिकना इस तरी का शरीर भी हो सकता है और गाड़ी भी हो सकती है कुछ न कुछ तुम्हें मिली जाएगा और वासना को जब विश्य चाहिए लिए तो क्योंनों उसे ऐसा विशह दे दें जो वासंदमा को यह मुझा है चांद कर दू को कि तुम्हें कुछ तो चाहिए यह पकड़ने के लिए कमा किوس तुमको राम का नाम दिया, राम का काम दिया, वो नाम भी बहुत बड़ा है, काम भी बहुत बड़ा है, तो काम पकड़ लो, उसके बाद किसी और काम के लिए फुरसत ही नहीं मिलेगी. झाल में पकड़ पकाम मिलेगी.